श्रीमत भगवत गीता अध्याए बारा इस परकार भगवान के वचनों को सुनकर अर्जुन बोले हेमन मोहन जो अनन्य प्रेमी भगचन इस पुर्वक्ट परकार से निरंतर आपके भजन द्यान में लगे हुए आप सगुन रूप परमेश्वर को अति स्रेष्ट भाव से उपासते हैं और जो अमिनाशी सचिदान अंगन निरंकार को ही उपासते हैं उन दोनों परकार के भगतों में अति उत्तम योग वेता कोन है इस परकार अर्जुन के पूछने पर शिरी कृष्ण भगवान बोले हे अर्जुन मेरे में मन को एकाग्रिट करके निरंतर मेरे भजन ध्यान में लगे हुए जो भगजन अतिशे श्रेष्ट शर्दा से युक्त हुए मुझ सगुन रूप परमेश्वर को भजते है वे मेरे को योगियों से भी अति उत्तम योगी मानने हैं अर्थात उनको मैं अतिश्रेष्ट मानता हूँ और जो पुरुष इंद्रियों के समुदाय को अच्छी परकार वश्मे करके मन बुद्धी से परे सर्व्यप्पी अकथनिय सवरूप और सदा एकरस रहने वाले नित्ते अचल निराकार अविनाशी सचदान अंधगन ब्रह्मा को निरंतर एकी भाव से ध्यान करते हुए उपासते हैं वे संपूर्ण भूतों के हित मेरत हुए और सब में समान भाव वले योगी भी मेरे को ही प्राप्त होते हैं किन्तु उन सचिदान अंधगन निरंकार ब्रह्मा में असक्त हुए चित वाले पुरुषों के साधन में कलेश अर्थाद परिश्रम विशेश है क्योंकि दे अभिमानियों से अव्यक्त विश्यक गती दुख पूर्वक प्राप्त की जाती है अर्थाद जब तक शरीर में अभिमान रहता है तब तक शुद सचिदान अंधगन निरंकार ब्रह्म में स्थिती होनी कठिन है और जो मेरे प्रायन हुए भगजन संपूर्ण कर्मों को मेरे मेरपन करके मुझ सगून रूप परमेश्वर को ही तेल धारा के सद्रिशे अनन्य ध्यान योग से निरंतर चिंतन करते हुए भजते हैं हे अर्जुन उन मेरे में चित को लगाने वले प्रेमी भक्तों का मैं शीक रही मृत्यूरूप संसार समुद्र से उधार करने वला होता हूँ इसलिए हे अर्जुन तु मेरे में मन को लगा और मेरे में ही बुद्धी को लगा इसके उपरान तु मेरे में ही निवास करेगा अर्थात मेरे को ही प्राप्त होगा इसमें कुछ भी संशे नहीं है यदि तू मन को मेरे में अचल स्थापन करने के लिए समर्थ नहीं है तो हे अर्जुन अभ्यास रूप योग के द्वारा मेरे को प्राप्थ होने के लिए इच्छा कर यदि तू उपर कहे हुए अभ्यास में भी असमर्थ है तो केवल मेरे लिए करम करने के ही परायन हो इस परकार मेरे अर्थ करमों को करता हुआ भी मेरी प्राप्ती रूप सिद्धी को ही प्राप्त होगा और जदि इसको भी करने के लिए असमर्थ है तो जीते हुए मनवाला और मेरी प्राप्ति रूप योग के शरन हुआ सब कर्मों के फल का मेरे लिए त्याग कर क्योंकि मरम को ना जानकर किये हुए अभ्याद से प्रोक्ष ग्यान स्रेष्ट है और प्रोक्ष ग्यान से मुझ परमेश्वर के सबरूप का ध्यान स्रेष्ट है तथा ध्यान से भी सब कर्मों के फल का मेरे लिए त्याग करना स्रेष्ट है और त्याग से ततकाल ही परमशान्ती होती है इस परकार शान्ती को प्राप्त हुआ जो पुरुष सब भूतों में द्वेश भाव से रहित एवं स्वार्थ रहित सब का प्रेमी और हेतू रहित द्यालू है तथा मम्ता से रहित एवं अहंकार से रहित सुख दुखों की प्राप्ती में सम और शमावान है अर्थात अपरात करने वाले को भी अभे देने वाला है तथा जो ध्यान योग में युक्त हुआ निरंतर लाभानी में संतुष्ठ है तथा मन और इंद्रियों सहित शरीर को वश में किये हुए मेरे में द्रिण निश्चे वाला है वहे मेरे मेरे में अरपन किये हुए मन बुद्धी वाला मेरा भग मेरे को प्रिये है जिससे कोई भी जीव उद्वेग को प्रात नहीं होता है और जो स्वेम भी किसी जीव से उद्वेग को प्रात नहीं होता है तथा जो हर्ष, अमर्ष, भय और उद्वेग आदिकों से रहीत है वेह भक्त मेरे को प्रिये है जो पुरुष आकांख्षा से रहीत तथा बाहर भीतर से शुद और चतुर है अर्था जिस काम के लिए आया था उसको पूरा कर चुका है एवं पक्षपास से रहीत और दुखों से छूटा हुआ है वेह सर्व आरंभु का त्यागी अर्थात, मन, वानी और शरीर द्वारा प्रारब्द से होने वाले संपून, संभाविक कर्मों में करतापन के अभिमान का त्यागी मेरा भक्त मेरे को प्रिये है जो ना कभी हरशीत होता है, ना दुवेश करता है ना शोच करता है, ना कामना करता है और जो शूब और अशूब संपूर्ण कर्मों के फल का त्यागी है वे भक्ति युक्त पुरुष मेरे को प्रिये है जो पुरुष शत्रु मित्र में और मान अपमान में सम है तथा सर्दी गर्मी और सुख दुख आदिक द्वन्दों में सम है और सब संसार में असक्ति से रहीत है तथा जो निंदस्तुति को समान समझने वाला और मननशील है अर्थात इश्वर के सवरूप का निरंतर मनन करने वाला है एवं जिस किस परकार से भी शरीर का निरवा होने में सदा ही संतुष्ट है और रहने के स्थान में मम्ता से रहीत है वे सिर्बुद्धी वाला भक्तिमान पुरुष मेरे को प्रिये है और जो मेरे प्रायन हुए अर्थात मेरे को परम आश्रे और परम गती एवं सबका आत्मरूप और सबसे परे परम पुझे समझ कर विशूद प्रेम से मेरी प्राप्ति के लिए तत्पर हुए शर्धा युक्त पुरुष इस उपर कहे हुए धरम में अमरीत को निश्काम भा उसे सेवन करते हैं वे भक्त मेरे को अतिशे प्रिये है